आज हम देखेंगे कोण का समद्विभाजक बनाने से संबंधित उदाहरण। 140 डिग्री माप वाले कोण यानी एंगल की रचना कीजिए और उसे समद्विभाजित यानी बाइसेक्ट कीजिए। 140 डिग्री के माप का कोण बनाने के लिए पहले एक किरण यानी रे खींचिए। इसे नाम दीजिए BC। अब चांदे यानी प्रोट्रैक्टर को किरण BC पर इस प्रकार रखें जैसे कि चांदे का केंद्र यानी सेंटर बिंदु B पर हो और शून्य किनारा किरण को पूरा पूरा ढक ले। फिर हम चांदे की उस स्केल का प्रयोग करेंगे जिसमें 0 डिग्री C के नजदीक है। चूंकि हमें 140 डिग्री कोण की रचना करनी है, इसलिए हम इस स्केल पर आगे बढ़ते हुए 140 को दर्शाने वाला चिन्ह ज्ञात करेंगे और इसके सम्मुख एक बिंदु बनाएंगे। इसे हम A नाम देंगे। अब हम बिंदु B को शीर्ष लेकर बिंदु A से जाती हुई किरण खींचेंगे। इससे हमें कोण ABC प्राप्त होगा जिसकी माप 140 डिग्री है। अब चलिए इसे समद्विभाजित करें। पहला चरण, कोण को समद्विभाजित करने के लिए परकार के नुकीले सिरे को कोण ABC के केंद्र पर यानी बिंदु B पर रखकर एक चाप खींचिए जो कोण ABC की भुजा BC को बिंदु E पर काटता है और भुजा BA को बिंदु F पर काटता है। दूसरा चरण, परकार का नुकीला सिरा E पर रखकर इसे हम EF से आधे से अधिक दूरी के लिए खोलेंगे। इस दूरी के साथ हम कोण ABC के अभ्यंतर में एक चाप खींचेंगे। तीसरा चरण, परकार में उतनी ही दूरी रखकर हम परकार का नुकीला सिरा F पर रखेंगे और E से बने चाप को काटता एक और चाप खींचेंगे। दोनों चाप बिंदु G पर प्रतिच्छेद करते हैं। चौथा चरण, अब हम शीर्ष B से G से होते हुए किरण BG खींचेंगे। किरण BG कोण ABC को दो बराबर भागों में विभाजित करता है, इसलिए यह वांछित समद्विभाजक है। ये सत्यापित करने के लिए हम चांदे की सहायता से दोनों कोणों का माप लेंगे। दोनों कोणों का माप बराबर है। अगर हम ट्रेस पेपर पर प्राप्त दो कोणों में से किसी एक कोण के हूबहू कोण बनाएंगे और इसे दूसरे कोण पर रखेंगे तो दोनों कोणों की भुजाएं एक दूसरे पर ठीक रूप से व्यवस्थित हो जाती है, यानी कि दोनों कोण बराबर दिखाई देते हैं। इससे यह सत्यापित होता है कि हमने 140 डिग्री माप वाले कोण को ठीक प्रकार से समद्विभाजित कर लिया है, जिससे हमें दो कोण प्राप्त हुए हैं और इनमें से प्रत्येक की माप 140 डिग्री बटे दो बराबर 70 डिग्री है।
अगला उदाहरण, रूलर और परकार की सहायता से कोण XYZ के एक और एक बटे दो गुना माप वाले कोण की रचना कीजिए। दिखने में यह सवाल कठिन जरूर प्रतीत होता है, लेकिन कोण के रचना की सही समझ से इसे हम आसानी से हल कर सकते हैं। यहाँ हमें दिए कोण से एक और एक बटे दो गुना बड़े कोण की रचना करनी है। एक और एक बटे दो मतलब एक धन एक बटे दो। अगर हम दिए कोण के बराबर कोण बनाते हैं और फिर दोनों में से किसी एक कोण को समद्विभाजित करते हैं तो एक पूर्ण कोण और एक आधा कोण मिलाकर हमें दिए कोण का एक और एक बटे दो गुना बड़ा कोण प्राप्त होगा। चलिए इसे कोण की रचना करते हुए समझें। यहाँ हमें कोण XYZ दिया हुआ है। अगर हमें इसके बराबर माप वाले कोण की रचना करनी होगी तो यह हम कैसे करेंगे? वीडियो रोककर दिए कोण के बराबर माप वाले कोण बनाने की विधि याद कीजिए। चलिए हम बताते हैं। पहला चरण, परकार को लेकर हम उसका नुकीला सिरा शीर्ष यानी वर्टेक्स Y पर रखेंगे। फिर हम परकार को सुविधाजनक दूरी के लिए खोलेंगे और कोण Y की भुजाओं को बिंदु U और V पर काटता चाप खींचेंगे। यह चाप हम बड़ा बनाएंगे जिससे कि हम आगे की विधि कर पाएं। दूसरा चरण, यहाँ हम भुजा XY को दोनों कोणों में उभयनिष्ठ रखेंगे। अब हम परकार का नुकीला सिरा बिंदु V पर रखकर परकार को UV जितना खोलेंगे और पहले चाप को काटता चाप खींचेंगे। मान लीजिए दोनों चाप बिंदु D पर प्रतिच्छेद करते हैं। तीसरा चरण, अब हम शीर्ष Y से शुरू होती हुई और बिंदु D से जाती हुई किरण YD खींचेंगे। इससे प्राप्त कोण XYD कोण XYZ के बराबर है। अब हम किसी एक कोण का समद्विभाजक पता करेंगे। यहाँ हम कोण XYZ का समद्विभाजक पता करेंगे। पहला चरण, सबसे पहले हमें शीर्ष Y से एक चाप खींचनी होगी जो कोण XYZ की दोनों भुजाओं को प्रतिच्छेद करती है। यहाँ हमने एक चाप पहले से बनाई है, हम इसी का उपयोग करेंगे। दूसरा चरण, परकार का नुकीला सिरा बिंदु U पर रखकर इसे UV के आधे से अधिक दूरी के लिए खोलेंगे। इस दूरी के साथ हम कोण XYZ के अभ्यंतर में एक चाप खींचेंगे। तीसरा चरण, परकार में उतनी ही दूरी रखकर हम नुकीले सिरे को V पर रखेंगे और U से बने चाप को काटता एक और चाप खींचेंगे। दोनों चाप बिंदु M पर प्रतिच्छेद करते हैं। चौथा चरण, अब हम शीर्ष Y से शुरू होकर M से जाती हुई किरण YM खींचेंगे। किरण YM कोण XYZ को दो बराबर भागों में विभाजित करती है, इसलिए यह वांछित समद्विभाजक यानी bisector है। अब हम कोण XYD और कोण XYM का योग करें तो हमें प्राप्त होगा कोण DYM, जिसकी माप कोण XYZ के एक और एक बटे दो गुना बड़ी है।
अगला उदाहरण, समकोण को समद्विभाजित करने पर प्रत्येक कोण का माप क्या होगा? हम जानते हैं कि समकोण यानी 90 डिग्री का कोण, अगर हम इस कोण को समद्विभाजित करते हैं तो हमें इसके दो बराबर भाग प्राप्त होंगे। चूँकि दोनों कोण बराबर है, इसलिए प्रत्येक कोण का माप होगा 90 डिग्री बटे दो यानी कि 45 डिग्री। तो आज हमने देखे कोण का समद्विभाजक बनाने से संबंधित उदाहरण। अगले वीडियो में इससे संबंधित कुछ गलतियाँ देखेंगे।